गुड मॉर्निंग साथियों, आज हम करेंगे प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस सेट कर रहा हूँ, आदत पड़ गई है अलजेब्रा फोर पार्ट फोर, ठीक है। आई होप आपको प्रीवियस जो वीडियो समझ में आ गई होगी। आज जो मैंने आपको तीन चीज़ें बताई थी शुरू में कि अलजेब्रा तीन पार्ट में डिपेंड है, तो फॉर्मूला था, दूसरा कॉन्सेप्ट था, तीसरा वैल्यू पुट था। तो आज फॉर्मूले का लास्ट पार्ट है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करना, वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है, और कमेंट कर देना। तो चलिए करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। तो चलिए कर, शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि अगर ए की वैल्यू ट्वेंटी है, बी की वैल्यू थर्टी है और सी की वैल्यू माइनस फिफ्टी है, तो A cube plus B cube plus C cube की वैल्यू क्या होगी। अब जो फॉर्मूला सेवन है, याद है फॉर्मूला सेवन जो मैंने पिछली वीडियो में करवाया था, उसी पे बेस्ड क्वेश्चन है। आपको ये बात पता है A cube plus B cube plus C cube plus का three A B C, plus आएगा माइनस आएगा, माइनस आएगा, किसका भी बराबर होता है A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C, ऐसे कर दो। अब A plus B plus C को देखें तो ए कितना है ट्वेंटी, बी कितना है थर्टी और सी कितना है माइनस फिफ्टी। क्या ये ज़ीरो आ रहा है? अगर ये ज़ीरो आ रहा है तो ज़ीरो से आगे आने वाली वैल्यू मल्टीप्लाई होते ही ज़ीरो हो जाएगी, तो ये पूरी वैल्यू क्या होगी ज़ीरो। अब A cube plus B cube plus C cube की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसे यहाँ भेज देंगे तो कितना आ गया थ्री ए बी सी, कितना आ जाएगा थ्री ए बी सी। अब आप वैल्यू पुट करोगे तो थ्री का थ्री, ए कितना है ट्वेंटी, बी कितना है थर्टी और सी कितना है फिफ्टी। मल्टीप्लाई कीजिए, ये तो आपका जीरो हो जाएगा, एक दो तीन जीरो आपको वैसे मिल गए, एक दो तीन और एक ये हो गया जीरो चार, और कितना बचा आपका पाँच तिया सॉरी तीन तिया नौ, तो आपका कितना आंसर आ जाएगा माइनस का नब्बे हज़ार आपका आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ गई, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस का नब्बे हज़ार। ठीक है, आसान था। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में आ रखा है। क्वेश्चन कह रहा है ए माइनस बी की whole cube, B minus C की होल क्यूब और सी माइनस ए की होल क्यूब की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, ऑप्शन है आपके थ्री ए बी सी और दूसरा है three A minus B, B minus C और सी माइनस ए। ठीक है, सी माइनस ए हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन है जीरो, चौथा ऑप्शन है वन। क्या आएगा बताइए, मैं कराता हूँ। देखिए अगर मैं इस पूरी वैल्यू को ए मान लूँ, इस पूरी वैल्यू को बी मान लूँ, इस पूरी वैल्यू को सी मान लूँ, तो A plus B plus C करा जाए, अगर A plus B plus C करा जाए तो कितना बनेगा, ए माइनस बी प्लस का बी माइनस सी प्लस का सी माइनस ए बनेगा कि नहीं बनेगा। ए से ये कट गया, सी से कट गया और बी से ये कट गया, तो क्या आ गया ज़ीरो। अब मैंने वही चीज़ बताई, अगर A plus B plus C zero होता है तो ए क्यूब जमा बी क्यूब जमा सी क्यूब किसके बराबर होगा, थ्री ए बी सी के बराबर होगा कि नहीं होगा, कैपिटल वाला, क्योंकि मैंने इसे कैपिटल लिया है। तो थ्री ए बी सी ये रे, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी। समझ में आ गया, पेपर में आ रखा है इसलिए आपके भी एग्जाम में आ रखा है, तो एक बार देख लेना से। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे।
चलिए देखिए थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगर x माइनस वाई की whole cube plus y minus z की whole cube plus z minus x की होल क्यूब अपॉन में x minus y, y minus z और z माइनस एक्स आपकी वैल्यू दे रखी है, तो उसको सॉल्व करना है कि इसकी वैल्यू क्या बनेगी। वन बनेगी, टू बनेगी, थ्री बनेगी या ज़ीरो बनेगी। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? अब आपके देखो ऐसे ही एग्जाम में आते हैं, आप डर जाते हो, डरना नहीं है, थोड़ा दिमाग तो लगाओ। वही चीज़ अगर मैं इसे ए मान लूँ, इसे मैं बी मान लूँ और इसे सी मान लूँ, तो यहाँ भी वही है। तो मुझे पता है अगर ए प्लस बी करूँगा, देखो x minus y, y minus वो सॉरी वाई माइनस जेड और जेड माइनस एक्स करूँगा तो सारे कट जाएंगे पहले की तरह। तो उसका क्या बन जाएगा, थ्री ए बी सी बन जाएगा, कैपिटल ए। तो ए क्या है मेरा एक्स माइनस वाई, ये प्रीवियस वाले के तरीके बता रहा हूँ इसलिए भाई प्रीवियस में वो कट गया था ना, ये आ गया था ऑप्शन जो प्रीवियस था, इसलिए देखो स्टेप बाय स्टेप करवा रहा हूँ। किसी बच्चे ने कहा था कि भैया स्टेप बाय स्टेप करवा सर, तो इसलिए मैंने करवा रहा हूँ। नोट्स बना रहे होंगे तो सब समझ में आ रहा होगा। ये हो जाएगा, अब ये पूरा कट जाएगा तो उसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री। ये मैंने लिखवा दिया ताकि समझ में आ जाए, वरना तो उसका देखते ही आंसर है। लेकिन ज़्यादातर लोग जीरो करते हैं, पर जीरो होगा नहीं इसका, ठीक है। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि अगर ए प्लस बी माइनस का टू सी की whole cube, b plus c minus का टू सी की होल क्यूब मतलब टू ए की होल क्यूब, और सी माइनस ए, ठीक है यहाँ प्लस होगा sorry, c plus a minus का टू बी की होल क्यूब, तो उसकी वैल्यू क्या बनेगी, अपॉन में ये दे रखा है नाइन है, ये नाइन है। तो आपको पता ही ये आपका ए बन जाएगा, ये आपका बी बन जाएगा, ये आपका सी बन जाएगा। सॉल्व करोगे तो क्या बनेगा, three A B C capital में, और नीचे भी तो नाइन दे रखा है, नाइन ए बी सी। समझ में आ गई कि नहीं आ गई बात, ठीक है। A B C A B C cut गया, कट के आ गया कितना आ गया वन बाई थ्री, ठीक है। देखो ये फ़ायदा होता है हमारा कॉन्सेप्ट करने का, कॉन्सेप्ट करोगे देखो दो मिनट में क्वेश्चन हो रहे हैं। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन ट्राई कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि अगर a square minus b square की cube, b square minus c square की क्यूब और c square minus a square की क्यूब अपॉन में a minus b, b minus c और सी माइनस ए की क्यूब दे रखी है, तो आप बताइए इसकी वैल्यू क्या बनेगी। जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो भाई आप लोग डर जाते हो, डरने की ज़रूरत है नहीं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखो करते हैं भाई, भाई इसे मैं ए मान सकता हूँ कि नहीं मान सकता, इसे बी मान सकता हूँ नहीं मान सकता, सी मान सकता हूँ, तो क्या बनता है मेरा थ्री ए बी सी, क्योंकि इन सबको प्लस करने पे क्या आता है, जीरो आता है, है ना। अब नीचे वाला ए तो मान सकते हो क्योंकि ए तो x square, a square minus b square जो भी है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो भाई इसको तो हम कुछ और मानते हैं, इसे एक्स मान लो कैपिटल एक्स, इसे कैपिटल वाई मान लो, इसे कैपिटल जेड मान लो, तो क्या बनेगा थ्री एक्स वाई जेड। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? थ्री से थ्री कट गया। अब ए बी सी की वैल्यू रख दो, ए की वैल्यू क्या है, a square minus b square, इसकी वैल्यू क्या है b square minus c square, और इसकी वैल्यू क्या है c square minus a square. समझ में आ रहा होगा आपको। और नीचे क्या दे रखा है ए माइनस बी, बी माइनस सी, ये बी माइनस सी है, ठीक है, और ये सी माइनस ए हो गया। अब आपको पता है A square minus B square का तरीका फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है कि नहीं होता। अब माइनस से माइनस कट जाएगा। इसी प्रकार से इस ये वाला जो है बी प्लस सी और बी माइनस सी होगा तो माइनस से माइनस कट जाएगा, और इसी प्रकार से सी माइनस ए का क्या होगा, C plus A C minus A, तो माइनस वाला कट जाएगा, तो इसका आंसर क्या बनेगा, A plus B, B plus C और सी प्लस ए, आपका आंसर आ गया। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? आंसर लिख देता हूँ, ये देखो ये पूरा आंसर है, A plus B, B plus C और सी प्लस ए, आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। सॉल्व करते हैं ना, जो बच्चा कॉपी में रजिस्टर बना रखा होगा, जिसने सॉल्व कर रखा होगा तो उसका हो जाएगा। समझ में आ गया? T double E P A K, कोई नहीं, चलो आते हैं अगले पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कह रहा है अगर A cube minus B cube minus का सी क्यूब माइनस का three A B C zero है, यहाँ प्लस नहीं है यहाँ माइनस है, तो ये ऑप्शन जो दे रखे हैं वन टू थ्री फोर, इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा बताइए। चलो मैं करवाता हूँ। देखो अगर मैं ए को तो ए ही मान लूँ, ए तो मेरा ए ही है, बी जो है मेरा माइनस में है ना, तो बी को मैंने क्या मान लिया माइनस बी, और सी को मैंने क्या मान लिया माइनस सी। कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है, माइनस का थ्री ए बी सी। समझ में आ गई बात? तो ए ये हो जाएगा, बी ये हो जाएगा, सी ये हो जाएगा, ठीक है। अब जब ऐसी फॉर्म हमारी होती है तो मैंने आपको चीज़ बताई थी, कंडीशन दो होती है, या तो a is equal to B is equal to C, मतलब कहने का ये है कि A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी अगर जीरो होता है तो दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन तो अगर ए बी सी बराबर होंगे, दूसरी कंडीशन क्या कहती है कि A plus B plus C is equal to क्या जीरो होगा। अब आप एक बात देखिए, अगर तीनों बराबर हैं तो ए तो मेरा प्लस में है और बाकी सब क्या माइनस में, तो ये कंडीशन तो होगी नहीं। समझ में आ रही है बात? दो बताई थी मैंने, दो कंडीशन होती है, या तो A is equal to B is equal to C होगा और या तो A plus B plus C is equal to zero होगा। दो कंडीशन होती है जब ये वाली फॉर्म होती है, बताया था मैंने। अब एक बात आई है, ए आपका जो है प्लस में है, बी आपका माइनस में और सी आपका माइनस में है, तो ये वाली कंडीशन तो वैसे ही नहीं लगेगी, तो ऑप्शन ए पहले कट गया, तो इसका मतलब ये वाली कंडीशन लग जाएगी। करके देखिए, ए का ए, बी का क्या माइनस बी कह सकता हूँ, और सी का मतलब क्या कह सकता हूँ माइनस सी कह सकता हूँ। देखो ये सफ़ेद वाला है, अब ऐसे अब देख सकते हैं, ठीक है, ये हमने रखा था और ये वैल्यू है, इज इक्वल टू जीरो दे रखी है। अब इन दोनों को यहाँ भेज दीजिए तो कितना हो जाएगा, ए इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, बी प्लस सी हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री। समझ में आ गया, ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर है। आई हो आपको बात समझ में आ गई होगी। चलो करते हैं अगला क्वेश्चन, ना आए तो बता देना। देखिए मैं आपको एक बार एक बार दोबारा पॉइंट बताता हूँ। जब ये कंडीशन होती है A cube plus B cube plus C cube is equal to three A B C होता है, तो दो कंडीशन आती है। पहली condition A is equal to B is equal to C, और दूसरी कंडीशन आती है A plus B plus C is equal to zero. ये दोनों कंडीशनें आ जाती हैं।
ये कैसे आती है? जब मैंने आपको फॉर्मूला सेवन का लास्ट में करवाया था तो उस फॉर्मूला सेवन की दो इक्वेशन बन रही थी। भाई A cube plus B cube plus C cube minus three A B C की दो इक्वेशन बनी थी ना, उन दोनों को आमने सामने रखो, कंडीशंस आपको मिल जाएंगी। तो ये तो कंडीशंस आती है। तो कभी ये एप्लीकेबल हो जाती है, कभी ये एप्लीकेबल हो जाती है, कभी दोनों एप्लीकेबल हो जाती है। समझ में आ गया? अगर ये एप्लीकेबल नहीं हो रही तो क्वेश्चन में दे रखा होगा, और ये एप्लीकेबल नहीं हो रही तो क्वेश्चन उसी प्रकार से बनाया गया होगा जैसे पिछला वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन बनाया गया था। ठीक है, आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए देखिए आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन कह रहा है अगर A plus B plus C की वैल्यू जीरो है तो ए स्क्वायर अपॉन में B C, B square upon में सी ए और सी स्क्वायर अपॉन में ए बी की वैल्यू क्या होगी। तो इनडायरेक्टली क्या कीजिए, यहाँ पर क्या ए की मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, कर दीजिए। क्या मैं इधर बी की मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, कर दीजिए। और क्या मैं इधर सी की मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, कर दीजिए। इनडायरेक्टली मैंने एलसीएम ले लिया। जब इनका एलसीएम लेंगे तो क्या बनेगा, ए क्यूब जमा बी क्यूब जमा सी क्यूब अपॉन में क्या होता है, ए बी सी दे रखा है। अब ये बात मुझे पता ही है, अगर ए बी सी मेरा जीरो है, A plus B plus C अगर मेरा जीरो है तो इस पूरे की वैल्यू क्या बन जाती है, थ्री ए बी सी बन जाती है। तो अपॉन में क्या आ गया, ए बी सी कट गया, तो इसका हो जाएगा आंसर थ्री। बात समझ में आई कि नहीं आई? मैं नहीं चाहता कि आपसे एक भी क्वेश्चन छूटे, इसलिए मैं सारे क्वेश्चन कराने की कोशिश कर रहा हूँ। कैसा भी घूम के आए भाई, आई होप आपको मतलब जो मेरी वीडियो देख रहे हो आप तो समझ में आ रहा होगा। मेन चीज़ यही है कि दिमाग में दो तीन बार करो, ढंग से गड़ जाए। वही फॉर्मूला रिपीट रिपीट बार बार थोड़ी ना, एक बार पढ़ो, एक बार पढ़ोगे एक क्वेश्चन को तो फिर ब-, मतलब रिपीट याद रहेगा, ऐसा थोड़ी होता है। तीन चार बार करो, उसके, उसके बिहाफ पे क्वेश्चन करो। देखो जैसे मैं करवा रहा हूँ अभी, A cube plus B cube plus C cube मैंने रटवा दिया, तो ये बार बार बोल बोल के, बार बार बोल बोल के आपके दिमाग में बैठ जाता है। ठीक है, चलो आते हैं अगले वाले क्वेश्चन पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अगर x की पावर ए प्लस एक्स की पावर बी प्लस एक्स की power C is equal to one दे रखा है तो A cube plus B cube plus C cube की वैल्यू बताइए। तो समझ में आया कुछ क्वेश्चन आ रहा है माइंड में? देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। देखो क्या मैं वन को एक्स की पावर जीरो कह सकता हूँ? क्योंकि किसी की भी पावर जीरो होती है उसको हम वन लिख सकते हैं। भाई एक हज़ार की पावर भी अगर जीरो है तो भी हम वन लिखते हैं, एक लाख की पावर भी जीरो है तब भी हम क्या लिखते हैं उसे वन लिखते हैं। बात समझ में आ गई? तो आपको पता है अगर बेस सेम होता है, सॉरी ये प्लस नहीं है मल्टीप्लाई है, हम्म, अगर प्लस हो तो इसका अलग बनेगा ऑप्शन, ये क्या है मल्टीप्लाई, ठीक है, ठीक कर लेना। तो बेस सेम क्या होता है, पावर ऐड हो जाती है, तो A plus B plus C हो जाएगा और क्या हो जाएगा एक्स की पावर जीरो हो जाएगा। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो इनको अगर हम कंपेयर करेंगे तो क्या आएगा, A plus B plus C की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। अगर A plus B plus C की वैल्यू जीरो है तो A cube plus B cube plus C cube की वैल्यू क्या होती है थ्री ए बी सी। तो बात समझ में आ गई, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री ए बी सी। चलो आते हैं दसवें क्वेश्चन पे। देखो अब जल्दी जल्दी करा रहा हूँ, समझ में सारा आ रहा होगा, रिपीट करके देखोगे सब समझ में आ जाएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो जो है शेयर कर देना इसे, लाइक कर देना और कमेंट करते रहना, कमेंट आपके जुड़े होते हैं, ठीक है। चलो एक बात और, जिनका प्रीवियस वीडियो के अंदर मैंने क्वेश्चन पाँच बताया था, जिनका हमारा चार सौ पाँच बटे दो आया वो एकदम सही है। दो तीन बच्चों के आए थे, एकदम सही है इसका, ठीक है। क्वेश्चन फाइव जो मैंने पिछली वीडियो में कराया था उसका चार सौ पाँच बटे दो एकदम सही है। सॉल्व करोगे कितना आएगा मेरा, दो सौ दो पॉइंट पाँच को करेंगे तो कितना आता है मेरा पॉइंट पाँच, तो ये एकदम सही है, ठीक है। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। चलिए देखिए अगला question, question number ten. Question number ten कह रहा है कि अगर a plus B plus C की वैल्यू अगर छः है तो ए माइनस वन की क्यूब प्लस बी माइनस दो की क्यूब प्लस सी माइनस तीन की क्यूब की वैल्यू क्या होगी। इसे मैं ए मान रहा हूँ, इसे मैं बी मान रहा हूँ, इसे मैं सी मान रहा हूँ, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो अगर a plus B plus C किया जाए तो क्या बनेगा, ए माइनस वन प्लस का बी माइनस दो प्लस का सी माइनस एक। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो कितना होगा, a plus B plus C, A plus B plus C और माइनस का सिक्स। अब मुझे पता है पहली क्वेश्चन के हिसाब से इनकी वैल्यू क्या है छः, तो छः माइनस छः कितना हो जाएगा जीरो। बात समझ में आ गई भाई, ये हमने ए बी सी की वैल्यू रख दी, समझ में आ गई, तो इसकी वैल्यू आ गई जीरो। अब इस पूरे में अगर a plus B plus C की वैल्यू जीरो है तो क्या बनता है मेरा, थ्री ए बी सी बनता है, capital A capital B capital C, तो थ्री ए की वैल्यू क्या है मेरी, A minus A, A minus one, B की वैल्यू क्या है बी माइनस टू और ए क्या है सी माइनस थ्री, तो इसका आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। ऐसे ही आते हैं क्वेश्चन। चलो आते हैं अगले पे। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है अगर x की वैल्यू ए ब्रैकेट में बी माइनस सी है, y की वैल्यू बी ब्रैकेट में सी माइनस ए है और z की वैल्यू सी ब्रैकेट में ए माइनस बी है, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। दिख रहा होगा आपको कैसे करेंगे। देखो ये क्वेश्चन ऐसे भी आता है और कभी-कभी क्या होता है दूसरी फॉर्म में भी आता है। वो दूसरी फॉर्म क्या है, वो इसी की फॉर्म है। इसको नीचे भेज दो तो क्या ये x upon A is equal to B minus C हो जाएगा, ठीक है। Y upon B is equal to कितना हो जाएगा, सी माइनस ए हो जाएगा, और z की वैल्यू क्या हो जाएगी, z upon C is equal to A minus B हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है और ऐसे भी आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्वेश्चन वन है, ये क्वेश्चन टू है, ये क्वेश्चन थ्री है। तीनों को ऐड कर दीजिए, ऐड कर दो वन टू और थ्री, तीनों को ऐड करोगे तो क्या आएगा, एक्स अपॉन ए प्लस का वाई अपॉन बी प्लस का जेड अपॉन सी। अब इनको प्लस करेंगे तो B minus C, C minus A और ए माइनस बी को अगर हम प्लस करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, ठीक है। इनको करके देखना दोनों के ज़ीरो आएगा। इसको मान लो चौथी क्वेश्चन। अब एक बात आई है, अगर ये मान लिया जाए, अब देखो इसे, अब देख लीजिए, अब मुझे पता है ये पूरा ए है, पूरा ये पूरा क्या है बी है और ये पूरा क्या है सी है। अगर A plus B plus C zero होता है तो A cube plus B cube plus C cube की वैल्यू क्या होती है मेरी, क्या होती है, थ्री ए बी सी होती है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री ए क्या है मेरा एक्स वाई जेड अपॉन में ए बी सी, बात वही पड़ेगी, X upon A multiply Y upon B multiply Z upon C, तीनों का मतलब एक ही बनेगा, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, three multiply X Y Z upon में ए प्लस बी, मतलब A B C, sorry A plus B कह रहा हूँ, A into B into C. बात समझ में आ गई। चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। देखो अब ये वही लेवल वाले क्वेश्चन ला रहा हूँ मैं धीरे धीरे, बेस से लेकर ही सारा लेवल लेवल लेकर आ रहा हूँ। अब आप चाहो तो किरण विरण कोई सी भी किताब उठा सकते हो, कोई सी भी किताबें हैं, चाहे राकेश यादव हो, गगन प्रताप हो, चाहे किरण हो, और चाहे और भी किताबें हो, घटना चक्र, कितनी भी किताबें आपकी दे रखी है ना पूरी सारी आप कर सकते हैं। इसलिए तो ये कोर्स का मतलब है, ठीक है। एक बार पढ़ो, बाद में ख़त्म करो, फिर उसके बाद करना ही नहीं है, ठीक है। चलो आते हैं अगले पे। देखिए अगला question, question number twelve. Question number twelve देखो आसान है, देख रहा होगा आपको। कह रहा है ए माइनस बी की cube plus B minus C की cube plus C minus A की होल मतलब क्यूब जो भी है, माइनस का three A minus B, B minus C और सी माइनस ए आपका दे रखा है, तो उसकी वैल्यू क्या है। तो अगर मैं इसे पूरा ए मान लूँ, वही चीज़ इसे पूरा बी मान लूँ, इसे मैं सी मान लूँ, देखो कैपिटल मान रहा हूँ ताकि आप समझ जाओ कि ये वो वाला ए नहीं है। तो A plus B plus C जब आप करते हो तो क्या आएगा, जीरो आएगा कि नहीं आएगा, करके देख लो भाई। ए माइनस बी, देखो ए से कट जाएगा ये, सी से कट जाएगा ये, और बी से कट जाएगा ये, ये ए बी सी बता रहा हूँ मैं। तो A plus B plus C अगर मेरा जीरो है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया, तो इस पूरे की वैल्यू क्या बनेगी बताइए। अगर वो मेरा जीरो है तो उस पूरे की वैल्यू क्या बनेगी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए। जीरो ही तो बनेगी, क्यों? क्योंकि हमें पता है इसका फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus C, ठीक है, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, चाहे ये कह लो और चाहे वो वाला कह लो, half A plus B plus C, A minus B का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, बात वही पड़ेगी। तब भी A plus B plus C zero आ गया तो पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बात समझ में आएगी नहीं आई? क्वेश्चन कराने का ये मोटिव नहीं था कि आपको आंसर निकल रहा था, ये था कि भाई फॉर्मूले कैसे कैसे लगते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला शायद सबसे खतरनाक लगता होगा कुछ बच्चों को, तो, तो खतरनाक वैसे है नहीं। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर ए की वैल्यू थर्टी फोर है और B is equal to C बराबर है, ठीक है, ये दोनों B is equal to C दोनों थर्टी थ्री है, तो A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी की वैल्यू क्या होगी। अब आप क्या करोगे भाई, फॉर्मूला लगाओगे। अगर हमें ये चीज़ निकालनी है तो फॉर्मूला लगाओगे, तो फॉर्मूला क्या होता है, A plus B plus C. देखो जीरो तो आ नहीं रहा क्योंकि यहाँ कोई माइनस भी नहीं है, अगर यहाँ एक माइनस भी होता तब भी जीरो नहीं आ पाता, ठीक है। तो आप कौन सा लगाओगे, तो अब फॉर्मूले फ़ायदा करते हैं, कोई एक फॉर्मूला नहीं, दो फॉर्मूले हमें रखने पड़ेंगे ताकि समझ में आ जाए। अब देखो मैं ये वाला लगाऊंगा, ए माइनस बी का स्क्वायर प्लस बी, यहाँ प्लस है, प्लस बी माइनस सी का होल स्क्वायर और प्लस सी माइनस ए का होल स्क्वायर। समझ में आ रही है बात? ये वो मैंने जो है A square plus B square plus C square minus A B B C नहीं लगाया, बहुत लंबा पड़ जाएगा। क्यों, चौंतीस का स्क्वायर करोगे तो आप सीधा ये लगा दो, आसान रहेगा। अब करके देखो, हाफ का हाफ, ए कितना है मेरा थर्टी फोर और बी और सी कितना है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री कितना हो जाएगा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। छः चार कितना हो गया मेरा, छः और चार दस हो गया, लगा एक, ये तो बन गया सौ, सौ का आधा ये तो बन गया पचास, क्योंकि कट जाएगा ना यहाँ से, तो यहाँ तो मुझे पचास मिल गया। अब इसको देखते हैं, ए माइनस बी, भाई अगर चौंतीस में तैंतीस गए कितना बचा, एक का स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक होता है, बी माइनस सी जीरो हो जाएगा और सी माइनस ए कितना होगा माइनस वन, और माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है वन ही होता है कि नहीं होता। वैल्यू रख देना खाली ए बी सी की, ये ए बी सी की वैल्यू रख देना, समझ में आ गया। तो पचास इंटू दो कितना आ जाएगा, तब भी घुमा के सौ, तो इसका आंसर क्या बन जाएगा सौ। था ना आसान। देखो यही चीज़ होती है अगर आप फॉर्मूला को अच्छी तरह करो। देखो अब ये फॉर्मूला मैंने आपको ढंग से करवा दिया है, रटवा दिया है दिमाग में, इतने क्वेश्चन करवा दिए हैं, ठीक है। चलो आते हैं अगले पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। इस क्वेश्चन को आप हल्का सा स्टार मार्क कर देना, ठीक है, हल्का सा थोड़ा सा अलग है ये। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर ए की वैल्यू 94 है, बी की वैल्यू 96 है और सी की वैल्यू 98 है, क्या ये कुछ आपको ए पी वाली फॉर्म दिख रही है कि नहीं दिख रही? भाई ए पी ऐसे ही होते हैं, डिफरेंस कितने का है, दो दो का डिफरेंस है, और ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है, दिख रहा होगा आपको। तो क्वेश्चन ने बोला है कि A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी आपकी वैल्यू निकालनी है, और दूसरे निकालना है आपको A square plus B square plus C square minus का ए बी माइनस का बी सी माइनस का सी ए निकालना है। चलो पहले इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है, मज़ा आएगा। अब आपको पता है अगर ये फॉर्मूला होता है तो क्या इसको हम ऐसे भी तो कहते हैं half A plus B plus C, जो मैंने अभी लिखवाया, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी माइनस सी का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, ऐसे जो भी है डॉट डॉट कर लिख देना, ये होता है फॉर्मूला। तो बस इसमें वैल्यू पुट कर दो, क्योंकि वैसे करेंगे अगर इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो वही चीज़ है। तो इसका हो जाएगा half A plus B plus C, अगर इन दोनों को आप जोड़ोगे क्या बनेगा, जोड़िए इन दोनों को। <clears throat> एक मिनट, <clears throat> हम्म, चलो ठीक है, पानी पी लिया, <clears throat> गला थोड़ा यार बैठ जाता है एकदम से। चलो तो उसको करते हैं। देखिए आपको एक चीज़ बता दूं, इसमें A plus B plus C की वैल्यू नहीं आएगी क्योंकि ये पूरा फॉर्मूला नहीं है। अगर इसके साथ A plus B plus C आपका दे रखा होता तब मैं इस पूरे को लेता, लेकिन ये तो है ही नहीं, तो पहले ही कट गया होगा, इसे हटा दो, तो आपका बचा सिर्फ ये वाला फॉर्मूला। बात समझ में आ रही है? तो हाफ का हाफ ए माइनस बी, अब ए माइनस बी करोगे तो कितना आता है मेरा माइनस टू का स्क्वायर, जिसको मैं चार कह सकता हूँ, ठीक से समझना चाहिए क्या कह रहा हूँ मैं। फिर आता है बी माइनस सी, भाई बी माइनस सी करोगे तो माइनस दो बचेगा ना, माइनस दो, और माइनस दो का स्क्वायर कितना हो गया मेरा चार हो जाएगा, वही चीज़। उसके बाद क्या है सी माइनस ए, इसका क्या बचेगा चार बचेगा, और चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह। अब ऐसा नहीं है इन सबको प्लस कर काटोगे, टेक्निक बना लो, ये आ जाएगा दो, ये आ जाएगा दो, ये आ जाएगा आठ, आठ दो दस कितना आ गया बारह, तो आपका आंसर आ गया बारह। ठीक है, जो मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दो, लिखने इस वाले पे लिखने मत ध्यान दो, खाली बोलने पे ध्यान दो। आप कॉपी में नोट्स बना रहे होंगे आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो करवाते हैं इसका दूसरा वाला पार्ट। देखो क्लियर करता हूँ, एकदम थोड़ा साफ करता हूँ।
देखिए साफ हो गया। अब करते हैं पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर ए बी सी जो हमारा है, एक मिनट ये लेते हैं, हाँ, अगर ए बी सी हमारा अगर किसी ए पी की फॉर्म में दे रखा है, किसकी फॉर्म में, ए पी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन की फॉर्म में दे रखा है, तो आप क्या करोगे, अगर उसने पूछा है A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी पूछा है, तो इसका फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला लिख दीजिए, फॉर्मूला होता है नाइन बी डी का स्क्वायर। बस मेरा बी मतलब कोई बीच वाला नंबर, क्या होता है, बीच वाला नंबर। अब आप सोचोगे ए क्यों लिया, डी क्यों, सी क्यों लिया, तो उनके बीच का नंबर, क्योंकि ए पी में इन सब का जो वो होता है ना, क्या कहते हैं, मीन एवरेज, वो बीच वाला ही होता है, अब इसलिए हमने बी को लिया है। तो नाइन बी कितना है मेरा नाइन्टी सिक्स, और डी कितना है मेरा, डी कितना है, दो का डिफरेंस है, तो दो का स्क्वायर कर दो। जब इस वैल्यू को आप सॉल्व करोगे तो कितना आएगा मेरा, आपका बनेगा थ्री फोर फाइव सिक्स। तो इस वैल्यू का आंसर हो जाएगा थ्री फोर फाइव सिक्स। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो इस चीज़ को याद रखना, पेपर में कभी भी पूछ सकता है, ध्यान रखना इस चीज़ को। चलिए अब इसका जो है नॉर्मल टाइप देख लीजिए, ये तो आपका फॉर्मूले वाला था। अब एक बात बताइए मुझे, जब इसको हम सॉल्व करते हैं तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, half A plus B plus C, उसके बाद क्या होता है A square A minus B का होल स्क्वायर बी माइनस सी का होल स्क्वायर, ये तो हम करते हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? और अभी हमने इसकी वैल्यू क्या निकाली थी, बारह, याद आया कुछ? सेकंड वाले पार्ट में इसकी वैल्यू बारह निकाली थी, यही तो था खाली, ए माइनस बी का whole square plus B minus C का होल स्क्वायर है ना, बारह निकालती, तो ये काट दो, ये तो आपका छः हो जाएगा। तो छः multiply A plus B plus C, तो आप A plus B plus C को अगर करते हो तो कितना आएगा ये बताइए, A plus B plus C कितना आएगा, जोड़ दीजिए नाइन्टी फोर प्लस का नाइन्टी सिक्स प्लस का नाइन्टी एट, इन तीनों को आप प्लस करके छः से मल्टीप्लाई करोगे, आपका आंसर कितना मिलेगा आपको, थ्री फोर फाइव सिक्स आपका आंसर मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो वही चीज़ है, बस दिमाग लगाने वाली चीज़ है। कुछ लोग इसे ट्रिक से रख के जाएंगे, अब ट्रिक अगर अगर नहीं आई आपके याद तो फिर क्या छोड़ के आओगे, तो इसलिए कहता हूँ आपका बेस स्ट्रांग होना चाहिए। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? चलो करते हैं अगला। चलिए करते हैं इस वीडियो का जो है लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, लास्ट कराऊँ या सेकंड लास्ट, क्या करूँ, एक और करा दूँ, एक बच रहा है वैसे तो, चलो कोई नहीं, सेकंड लास्ट है, एक आखिरी और करा देता हूँ, पहले इसको देख लो। आपका दे रखा है एक टाइप वाला क्वेश्चन है, देख लो। X plus Y plus Z की वैल्यू अगर छः दे रखी है, X square plus Y square plus Z square की वैल्यू अगर बीस है, तो उसने इसकी वैल्यू पूछी है, तो आपको इसका फॉर्मूला बताइए, A plus B plus C bracket में A square plus B square plus C square, A plus B plus C छः तो दे रखा है, A square plus B square plus C square, मतलब ए मान लो चाहे एक्स मान लो, मैं ये कह रहा हूँ, आदत है ना, आप एक्स लिख देना। तो आपको क्या चाहिए, माइनस का ए बी माइनस का बी सी माइनस का सी ए, कैसे निकलेगा? तो एक बात बताइए मुझे, बताइए A plus B plus C का होल स्क्वायर जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus C square यही होता है। आगे क्या होता है, प्लस का टू ए बी प्लस का टू बी सी या फिर जो भी है, प्लस का ए बी प्लस का बी सी प्लस का सी ए, यही होता है फॉर्मूला। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ये फॉर्मूला होता है। अब आपको पता है ये जो है हम रख देंगे छः, छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी बीस, और प्लस का टू जो भी है A B plus B C और प्लस सी ए आपका निकल जाएगा। करते हैं इसको सॉल्व। तो देखिए इसको अगर माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा सोलह, और सोलह को दो से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरा आठ। तो इस पूरे की वैल्यू कितनी आ गई मेरी आठ। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? आठ। अब चाहो तो सॉल्व कर लो, देखो चाहे तो सॉल्व कर लो। देखो हमें पता है इसका फॉर्मूला हमें लिखना पड़ेगा, क्या होगा A plus B plus C, मैं ए बी सी लिख रहा हूँ, आप कुछ भी मान सकते हो। फॉर्मूला क्या होता है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. तो माइनस कॉमन ले रहा हूँ, तो A B plus B C plus C A बनेगा कि नहीं बनेगा? बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? भाई माइनस कॉमन ले लिया, वैल्यू पुट कर दो, इसकी वैल्यू छः हो जाएगी, इसकी वैल्यू बीस हो जाएगी, और बीस इसकी वैल्यू हमारी क्या निकली थी आठ, याद है ना पीछे निकालती मैंने अभी थोड़ी देर पहले। तो भैया बीस में से आठ जाएंगे, कितना बचा मेरा बारह, बारह इंटू छः, बारह छः कितना होता है बहत्तर, तो उसका आंसर क्या आएगा बहत्तर। ऐसे क्वेश्चन भी आपको देखने मिलेंगे। ये सारे वो क्वेश्चन हैं जो C G L, C P O, coast guard section one हर सारे मिक्स करके आ रखे हैं। कोई लेवल नहीं है इनका कि भाई इसमें आ रखे हैं तो टफ होंगे, नहीं, कहीं भी डाल रखे हैं। किसी ने भाई पहले सी जी एल दो हज़ार चौदह में सी जी एल में आ रखा है तो दो हज़ार अट्ठारह में इसमें आ रखा है, तो भाई अब छोड़ नहीं सकते हैं ना इसे, क्वेश्चन तो कहीं से भी उठा सकता है, तो वो चीज़ है। अब करते हैं इसका लास्ट क्वेश्चन। चलिए करते हैं वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन कह रहा है अगर ए माइनस बी की वैल्यू बीस है, बी माइनस सी की वैल्यू अगर तीस है और सी माइनस ए की वैल्यू पचास है, तो हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो एक बताइए ऊपर वाले का आपका फॉर्मूला बन जाएगा, क्या बनेगा A plus B plus C. अब कौन सा लगाऊं, A square plus B square plus C square वाला लगा दूं? नहीं यार, माइनस दे रखा है तो माइनस वाला लगाओ ना सीधा, आगे आ जाएगा हाफ। आपको पता है ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। ये पिछला वाला टाइप है, मतलब पिछले वाले का मतलब है जो इससे क्वेश्चन पहले कराया सत्रह, उससे पहले वालों में जो, जोड़ देना इसे, मुझे लगा लास्ट से करा देना चाहिए। अपॉन में क्या दे रखा है A plus B plus C दे रखा है, ये आप काट दो। अब आपका क्या है ए माइनस बी का होल स्क्वायर कितना है बीस का स्क्वायर, तो बीस का स्क्वायर हो जाएगा ये। फिर बी माइनस सी कितना हो जाएगा तीस का स्क्वायर हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा पचास का स्क्वायर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, उसका आधा कर दो। जब आप इनकी, इनकी वैल्यू सॉल्व करोगे, भाई बीस का स्क्वायर कितना होता है चार सौ, तीस का स्क्वायर कितना होता है नौ सौ, और पचास का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस सौ, डिवाइड बाय दो कर देना, ये पच्चीस है, ठीक है। जैसे ही आप इसकी वैल्यू सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, तो इसका आंसर आप निकाल देना, आपका आंसर आ जाएगा जो भी है, इतना तो कर ही सकते हो। तो I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो समझ में आई होगी तो भाई वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा बोलो भाई लोगों से कि हाँ भाई वीडियो देखें। क्यों? क्योंकि यार इतनी मेहनत कर रहा हूँ, देखो आप नई तरीके की चीज़ें ला रहा हूँ, तो भाई कम से कम देखो एफर्ट्स का कम से कम वो तो रखो ना यार, इज्जत रखो थोड़ी, ठीक है। और कमेंट कर दिया करो, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में। अगले क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट, थोड़े से फॉर्मूले हैं, थोड़े से कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे हम। भाई देखो अगर वीडियो तुम्हें सही लग रही है कि हाँ भाई मैं एक एक चीज़ ठीक से करवा रहा हूँ, तो मुझे बता देना, कमेंट करोगे तभी मुझे पता चलेगा। एकदम ऐसे बेसिकली मतलब बेस बेस से पढ़ना है तो ठीक है, और ऊपर ही ऊपर पढ़ना है तो, तो यार फिर तुम्हें सभी पढ़ा रहे हैं, मैं ही पढ़ा दूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पर बेस पढ़ाने वाले नहीं मिलते, ऊपर ही ऊपर तो बहुत मिलते हैं। दो महीने है ना, हो जाएगा कवर, ठीक है। चलो मिलते हैं, बाय, टेक केयर।